Hello students, welcome to my YouTube channel Lokendra Academy mathematics. और कैसे हैं आप? आज के इस वीडियो में लेक्चर फोर है, जिसमें problem related to the area of a triangle, किसी भी triangle के एरिया से रिलेटेड क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं उनके बारे में मैं आज इस वीडियो में आपको समझाऊंगा। और इससे पहला जो वीडियो गया है लेक्चर थर्ड, उसमें मैंने इस किसी भी triangle का, कोई भी triangle है, सपोज करिए ये ए बी सी ये triangle है, इसका ये एरिया मैंने थर्ड, इसका जो लेक्चर हुआ है, इससे पहला जो वीडियो हुआ है उसमें मैंने इस फॉर्मूले को प्रूफ करके बताया था आपको कि ये फॉर्मूला कैसे बना, इसका पूरा डेरिवेशन, किसी भी triangle का एरिया कैसे निकलता है वो मैं प्रूफ करके बता चुका हूँ। और उसके साथ साथ दो मेथड और भी बताए थे हमने। किसी भी triangle का एरिया निकालने के लिए एक डिटर्मिनेंट भी बताई थी। Area of triangle A B C मान लो निकालना है मुझे, इस triangle का एरिया निकालना है, तो हम किसी डिटर्मिनेंट के यूज से भी हम निकाल सकते हैं। ये भी मैंने कल थर्ड वीडियो में आपको बताया है, थर्ड लेक्चर कह सकते हैं। X one Y one one, X two Y two one, X three Y three one, ये फार्मूला भी कल बताया था। और एक मैंने सेरस डायग्राम मेथड भी बताया था। तो किसी भी triangle का एरिया निकालने के लिए हम इस डिटर्मिनेंट का यूज कर सकते हैं, हम इस फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं और हम एक सेरस डायग्राम मेथड का भी यूज कर सकते हैं। क्लियर? लेकिन यहाँ एक बात और थोड़ा सा समझ लो कि ये जो डिटर्मिनेंट है, अगर मैं इसे सॉल्व करूं तो सॉल्व करने पर ये जो एक्सप्रेशन है, ये पूरा, ये जो फार्मूला है, ये, ये जो डिटर्मिनेंट सॉल्व करने पर ये बिल्कुल ऐसा कन्वर्ट हो जाता है, ऐसा भी है। देखें ज़रा, मैं मान लो सी वन के रेस्पेक्ट में अगर हम इसकी वैल्यू निकालना चाह रहे हैं तो ये मैं कल भी बता चुका हूँ आपको, इससे पहला जो वीडियो है इसमें मैं मेंशन कर चुका हूँ। तो ये आपका, ये क्या होगा, एक्स वन, ये साइन कन्वेंशन क्या होता है इसका, ये रहता है plus minus plus minus plus minus plus minus plus, तो ये जो है सी वन का साइन रहेगा। तो देखिए ज़रा कैसे निकलेगा ये, आप इस फॉर्मूले को इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए कैसे करेंगे, एक्स वन ब्रैकेट हाफ लगा हुआ है पहले, तो x one C one column में मौजूद है और आपका आर वन रो है, तो मल्टीप्लिकेशन बचा क्या, y two y one y two और वाई थ्री और वन वन। तो हमने क्या बताया था कि इनका मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है, यूँ होगा, शॉर्टकट कर रहा हूँ मैं इसको। तो वाई टू का वन में क्या हो गया, वन वाई टू हो जाएगा माइनस वाई थ्री, देखिए ज़रा। उसके बाद फिर हम एक्स वन का इसके साथ मल्टीप्लिकेशन होगा, फिर उसके बाद सेकंड टर्म लेंगे एक्स टू। एक्स टू का साइन क्या है यहाँ पर ज़रा देखें, साइन यहाँ इस एक्स वन का साइन क्या था, पॉजिटिव, पॉजिटिव को लगाने की ज़रूरत नहीं है। एक्स टू नेगेटिव है तो मैं नेगेटिव लगाऊंगा साइन और एक्स टू लिख दूंगा, क्लियर। उसके बाद फिर से अब एक्स टू कॉलम तो वही है, रो चेंज हो गया, तो बचा क्या हमारे पास, ये पूरा कॉलम के एलिमेंट को छिपा दो और इस सेकंड रो को छिपा दो, वाई वन वाई थ्री और वन वन। तो मल्टीप्लिकेशन फिर से वही तरीका, ये इस डायगोनल का वाई वन का वन में तो y one minus y three. इसके बाद फिर क्या है, लास्ट आपका एक्स थ्री बचा, साइन क्या है एक्स थ्री का, प्लस है। फिर से आप इसको एक्स थ्री, फिर से रो चेंज हो गई, कॉलम यही रहेगा, बचा क्या आपका ये, इनको हम छिपा देंगे। तो वाई वन का वन में मल्टीप्लिकेशन, तो वाई वन माइनस इधर से वाई टू। अब देखिए ये फार्मूला इस, इससे मैच कर रहा है, बस थोड़ा सा मैचिंग नहीं हो रही है। वो कहाँ नहीं हो रही है, जो मिडिल टर्म है, यहाँ सारे पॉजिटिव हैं, यहाँ ये नेगेटिव आ गया, तो हम इसको पॉजिटिव कर सकते हैं। One y two x one y two minus y three, यहाँ से माइनस कॉमन निकालूंगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस और एक्स टू, और ये आपका वाई थ्री पॉजिटिव हो जाएगा, वाई वन माइनस का हो जाएगा, और उसके बाद एक्स थ्री और y one minus y two, clear. तो देखिए ये एक्सप्रेशन और ये एक्सप्रेशन सेम है, आप किसी को भी यूज कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि ये डिटर्मिनेंट इसमें कन्वर्ट किया जा सकता है, इसलिए इस एक्सप्रेशन में जब कन्वर्ट होता है तो हम इसको यूज कर लेते हैं एरिया निकालने के लिए, किसी triangle का एरिया निकालने के लिए या तो डिटर्मिनेंट यूज कर लिया जाता है या ये यूज कर लिया जाता है। या एक सेरस डायग्राम था, सेरस डायग्राम मैंने बताया था थर्ड वीडियो में, थर्ड लेक्चर में मैं बता चुका हूँ, इससे पहले वाला लेक्चर जो हुआ है थर्ड, कि x one, sorry, C one और सी टू जो कॉलम है उनको हम एक बार और लिख देते हैं। वो सिस्टम पूरा उसमें बता चुके हैं, उसको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इन दोनों सी वन और सी टू कॉलम को और एक बार लिखने के बाद में इधर से डायगोनल मल्टीप्लिकेशन माइनस इधर से डायगोनल के एलिमेंट्स का मल्टीप्लिकेशन करके सम करना है और आंसर आ जाता है वो। चलिए खैर, तो ये एक्सप्रेशन सेम बन गया। तो आप इस फॉर्मूले को यूज़ कर सकते हैं एरिया का, एरिया निकालने के लिए किसी triangle का, या इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए किसी भी triangle के एरिया से रिलेटेड क्या-क्या पॉसिबल प्रॉब्लम हो सकती हैं वो मैं यहाँ मैंने मेंशन कर रखा है आपके सामने कि किसी भी triangle का एरिया है उससे रिलेटेड कैसे क्वेश्चन, कैसे कैसे क्वेश्चंस फॉर्म हो सकते हैं, कैसे कैसे टाइप्स हो सकते हैं, वो देखिए जरा। तो मैंने यहाँ मेंशन कर दिया है। पहला क्या है, पहला टाइप, पहले टाइप के क्वेश्चंस ऐसे रहेंगे कि वो कुछ नहीं कहेगा कि कोई triangle दे देगा, कोई triangle है ए बी और सी। पहला जो टाइप है वो क्या कह रहा है कि find the area of a triangle when its vertices are given. Vertices are given means vertices के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, कोऑर्डिनेट भी दे रखे होंगे, वर्टिसेस का मतलब ये है। तो सिंपल पहले टाइप का क्वेश्चन ये होगा कि किसी भी triangle है उसके वर्टेक्स दे रखे हैं और उसका एरिया फाइंड करिए, तो डायरेक्ट इस फॉर्मूले को लगा देना, इसको लगा देना या डिटर्मिनेंट वाले को लगा देना है, ठीक, आपका एरिया फाइंड हो जाएगा। पहला टाइप। सेकंड टाइप क्या है कि find the area of a quadrilateral. भाई हमने तो एरिया जो है triangle का निकालना सीखा, ये फॉर्मूला triangle के लिए प्रूफ किया था, लेकिन क्वाड्रिलेटरल है मान लो, तो क्वाड्रिलेटरल के लिए हम क्या करें, कोई भी क्वाड्रिलेटरल है हमारा ए बी सी और ये डी, कोई क्वाड्रिलेटरल है, तो इसके लिए अपन कैसे एरिया निकालें। तो इसके लिए क्या करना है, कोई भी क्वाड्रिलेटरल है तो इसमें आप टू ट्रायंगल्स बना दीजिए, इस डायगोनल को मिला दो या इधर से मिला दो, ये हो गया आपका। अब क्या करना है, इस triangle का एरिया अलग निकालिए, इस triangle का एरिया अलग निकालिए और दोनों को सम कर दो। तो सम करने पर टोटल क्वाड्रिलेटरल का एरिया फाइंड हो जाएगा। तो उसमें हमको triangle बना लेना है। और इस क्वाड्रिलेटरल से मतलब नहीं है, मान लो क्वाड्रिलेटरल है ये तो फोर साइड का है, मान लो पेंटागन है कोई, ऐसे है। तो अब इसका कैसे एरिया निकालेंगे, तो इसमें भी वही triangle बना लो, एक ये बन गया, एक ये बन गया। इसका एरिया निकालो फर्स्ट triangle का, सेकंड triangle का और थर्ड triangle का। इसका एरिया, इसका एरिया, इसका एरिया और तीनों को प्लस कर दो, यहाँ दोनों को प्लस कर दो। कहने का मेरा मतलब ये है कि एनी पॉलीगन, एनी पॉलीगन कोई भी कितनी भी साइड का हो, उसमें triangle बनाते चले जाइए और उन सब का एरिया आप प्लस कर दो, उन सारे ट्रायंगल्स का। तो पूरा पॉलीगन जितना भी बड़ा होगा फिगर आपका, क्वाड्रिलेटरल हो, पेंटागन हो, हेक्सागन हो, कोई भी हो, एनी, आप फाइंड एरिया कर सकते हैं। लेकिन एक विशेष बात यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि मान लो सपोज करो कभी-कभी जैसे हम इसका एरिया निकाला हमने, इसका एरिया आया इस A D B, A D B triangle है आपका, इसका एरिया आया मान लो सपोज करो, माइनस में आ गया माइनस थर्टी, और इसका आया एरिया आपका फोर्टी, इसका पॉजिटिव आया, इसका नेगेटिव आ गया। कभी कैलकुलेशन करते समय आ जाता है। तो ये नहीं करना है कि forty, forty minus thirty is equal ten कर दो, ten unit square, this is totally wrong. ऐसा नहीं करना है। माइनस साइन इसमें से इसको माइनस कर दो और एरिया टेन लिख दो, ऐसा नहीं है। आपका इन दोनों में पॉजिटिव आ रहा है तो बढ़िया, कोई बात प्रॉब्लम है ही नहीं। अगर मान लो कोई नेगेटिव आ रहा है, एक नेगेटिव आ रहा है, एक पॉजिटिव आ रहा है, तो हमें क्या करना है, नेगेटिव साइन को हटाना है। क्यों? क्योंकि एरिया कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। लेंथ किसी की, ब्रेथ किसी की नेगेटिव नहीं होती, क्या पॉजिटिव काउंट की जाती है। तो इसलिए अगर मान लो ये माइनस थर्टी है तो इस हम, हम इसको प्लस लेंगे और ये कितना हो जाएगा, सेवेंटी स्क्वायर यूनिट। ओके, ये ध्यान रखना है। ऐसे यहाँ पर मान लो यहाँ माइनस का आ रहा है, यहाँ प्लस का आ रहा है, यहाँ प्लस माइनस का थर्टी है, यहाँ आपका प्लस का टेन है, यहाँ इसका आपका प्लस का फोर्टी है, कुछ ऐसा है, तो हम इन दोनों को ऐड कर दें फिर माइनस कर दें, नहीं, इसको भी प्लस करना है। तब उसके बाद थर्टी, थर्टी, टेन, फोर्टी और फोर्टी, एट्टी टोटल ऐड करना है। इस बात का विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये सेकंड टाइप हो गया क्वाड्रिलेटरल से रिलेटेड प्रॉब्लम। उसके बाद में आया आपका collinearity of three points. Three points की हम कोलिनियरिटी कैसे फाइंड करेंगे इसी triangle के एरिया के थ्रू।
इसी triangle के एरिया के थ्रू हम किसी भी कोई भी थ्री पॉइंट्स हैं हम उनको कैसे मानेंगे कि ये आपका कोलिनियर हैं। देखिए, तो कोलिनियरिटी थ्री पॉइंट्स की हमने इससे पहले वीडियो जो आए हैं उनमें हम बता चुके हैं कि पॉइंट्स थ्री कोलिनियर कब कहलाते हैं, जब वो किसी एक स्ट्रेट लाइन में लाई करते हैं। ए बी सी डी ये सारे पॉइंट्स कोलिनियर हैं जब किसी लाइन में लाई करते हैं। और मान लो ऐसा है कि ये कंडीशन है ए बी सी डी, तो ये क्या है, ये नॉन कोलिनियर है, एक लाइन में लाई नहीं कर रहे हैं, ये कोलिनियर है, ये नॉन कोलिनियर कंडीशन। ये आपका कोलिनियर पॉइंट्स और ये आपका नॉन कोलिनियर पॉइंट्स। ठीक, तो ये कोलिनियरिटी हम इससे पहले वीडियो में समझा चुके हैं कि कोलिनियर मीन्स एक लाइन में होना पॉइंट्स और नॉन कोलिनियर एक लाइन में नहीं होना। तो ये कोलिनियरिटी की जो प्रॉब्लम है ये पहले भी आई थी, तो उस समय जो कोलिनियरिटी हमने जो प्रूफ की थी वो डिस्टेंस फॉर्मूले के जरिए प्रूफ किया था। तो डिस्टेंस फॉर्मूले से भी कोलिनियरिटी की प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, और किसी triangle का जो एरिया का जो फॉर्मूला है उसके जरिए भी हम प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो देखिए, तो ये आपका कोलिनियरिटी का मैटर हो गया, ये हो गया, ये हो गया एक कोलिनियरिटी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस। उसके बाद जो फोर्थ टाइप है कि मान लो कोई एरिया दे रखा है, आ, आ, किसी भी, sorry, finding the unknown when three points are collinear. Collinear points दे रखे हैं तो किसी अननोन क्वांटिटी की वैल्यू निकालना, तो इससे रिलेटेड जब मैं क्वेश्चंस कराऊंगा जब क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, तो किसी triangle का एरिया यहाँ लिखे देता हूँ इसको, area कोई फार्मूला आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देखिए, अब मैं प्रॉब्लम्स ले रहा हूँ। जैसे कि सपोज करो ये पहला क्वेश्चन है, find the area of a triangle with vertices, उसके वर्टिक्स ये ये दे रखे हैं या ये दे रखे हैं। तो देखिए कोई triangle है, ये कोई triangle है, इसके वर्टेक्स मान लो ये दे रखे हैं, क्या है जीरो जीरो, दूसरा सिक्स जीरो और आपका फोर थ्री, ये दे रखा है। तो पहला टाइप है find the area of triangle when its vertices are given, केवल वर्टिसेस देख रखे हैं, डायरेक्ट फार्मूला लगा दीजिए। तो देखिए क्या हो जाएगा, एरिया इसको X one Y one X two Y two और एक्स थ्री और वाई थ्री आप सपोज कर लो। तो area of triangle A B C क्या होता है, हाफ, मैं डिटर्मिनेंट वाले फॉर्मूले से निकाले देता हूँ, X one Y one one, X two Y two one और एक्स थ्री वाई थ्री और वन, ये आ गया। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ से देखिए जीरो जीरो वन, ये क्या हो गया सिक्स जीरो वन फोर थ्री और वन। आर वन के रेस्पेक्ट में इसकी वैल्यू निकाल दो, क्योंकि यहाँ जीरो जीरो दे रखा है, जल्दी सॉल्व हो जाएगा। क्या हो गया आपका हाफ, तो चल ही रहा है ये जीरो, देखिए जीरो लगेगा जीरो और फिर अंदर मल्टीप्लिकेशन क्या हो जाएगा, जीरो है तो देखो ये गया और ये गया, बचा क्या ये, तो इनका मल्टीप्लिकेशन तो zero minus three, zero minus three mine फिर माइनस का जीरो, ये तो जीरो हो जाएगा पर मैं लिख के बता ही देता हूँ इसको एक बार। ये माइनस साइन आएगा, इसको दबाइए, इसको दबाइए, कितना हो गया, इन दोनों को दबा दिया। उसके बाद क्या बचा आपका सिक्स वन, तो आपका सिक्स और माइनस का फोर, ये आ गया। इसके लिए ये और ये गए तो आपका सिक्स वन या सिक्स और फोर वन या फोर। उसके बाद फिर वन बचा, वन में ये और ये दबा दो, क्या बचा, सिक्स थ्री जा एट्टीन माइनस जीरो, ये आ गया, खत्म हो गया। तो देखो ये जीरो यहाँ इंटू होता है ना, ये तो ये तो पूरा जीरो, ये भी पूरा जीरो, बचा क्या आपका eighteen is equal one by two into eighteen, cancel nine unit square, ये आंसर हो गया। ऐसे क्वेश्चंस हो जाएगा ये। ओके, अब देखिए, और इससे आप दूसरा फार्मूला है, मान लो दूसरे फार्मूले से करना है तब भी वही आएगा, तो इसको आप निकाल लो फार्मूले को, फिर से मैंने अभी निकाल के बताया था आपका ये area of triangle A B C क्या होगा, यहाँ पर हाफ, उस फार्मूले को बना सकते हैं इसी से, अभी मैंने बताया था सी वन के रेस्पेक्ट में, इसको निकाल दो, ये प्लस ये माइनस और ये plus x one, x one करूँगा तो आपका ये और ये गया, तो ये आपका y two minus y three, ये और ये गया y two minus y three, फिर आपका ये माइनस का एक्स टू, माइनस साइन है यहाँ, ये गया और ये गया, तो y one minus y three, और एक और है लास्ट वाला एक्स थ्री, यहाँ से फिर से आप इसको यहाँ से और ये गया, तो ये आपका y one minus y one minus y two, x three ये और ये गया, तो y one minus y two, ये आपका बन गया, ये फॉर्मूला बन गया। यहाँ प्लस करना है तो ये आपका ऐसे फॉर्मूला, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि ये आपका ये प्लस हो जाएगा और ये जो है थ्री हो जाएगा और ये आपका वन हो जाएगा, बन गया ये। आप इसको इससे भी निकाल सकते थे, आंसर सेम आएगा। देखिए अब आगे वाला क्वेश्चन जैसे कि सेकंड वाला है, इसे आप निकाल सकते हैं, इसको इसी फ-, अब इस डिटर्मिनेंट से मैंने अभी निकाला, कभी बोल सकता है वो कि इस क्वेश्चन को डिटर्मिनेंट के द्वारा इसका triangle का एरिया डिटर्मिनेंट से निकालो, ऐसा कंडीशन भी बोल देता है कभी-कभी, तो फिर आपको डिटर्मिनेंट से निकालना है।
और ऐसा कोई नहीं बोल रहा है कि डिटर्मिनेंट से निकालो, ऐसा कोई कंडीशन नहीं है, तो आप डिटर्मिनेंट फॉर्मूले से निकाल दो या आप इससे निकाल दो जो अभी मैंने निकाला ये, अभी जो अभी इससे डिटर्मिनेंट से फॉर्मूला बनाया। देखिए अब इससे हम सेकंड वाला जैसे कर सकते हैं, इस फॉर्मूले से कर सकते हैं। क्या है, कोई triangle सपोज कर लो, इसके कोऑर्डिनेट ये क्या है, minus one eight minus eight, और आपका ये माइनस टू और माइनस थ्री, और उसके बाद में है थ्री थ्री और फोर, ये इस टाइप से है। तो देखिए आप जरा अब इसको, ये आप क्या क्या करना है, X one Y one X two Y two और एक्स थ्री और वाई थ्री, ये मान लीजिए आप इसको। ये सेकंड वाला minus one minus eight minus two minus three point दे रखे हैं और थ्री और टू दे रख, थ्री और टू है सॉरी, ठीक। Minus one minus eight minus two minus three और थ्री और टू। तो अब इस क्वेश्चंस को अगर हम चाहें तो इस फॉर्मूले से कर सकते हैं, या वैल्यू रख दो या डायरेक्ट ही वैल्यू रख दो इसमें, क्या हो जाएगा हाफ एक्स वन कितना है आपका minus one, Y two minus three, Y three minus का टू हो जाएगा, प्लस अब एक्स टू माइनस टू तो ये माइनस माइनस बन जाएगा, ये आपका माइनस का टू हो जाएगा, और उसके बाद वाई थ्री, वाई थ्री क्या है टू, वाई वन माइनस का एट और ये माइनस प्लस का एट हो जाएगा, और उसके बाद लास्ट वाला जो टर्म है वो आपका थ्री, एक्स थ्री थ्री है, वाई वन फिर से माइनस एट और वाई टू माइनस का थ्री है ये, तो माइनस और माइनस प्लस का थ्री, इसे सॉल्व कर दो। हाफ ये आपका माइनस का फाइव और ये प्लस का फाइव हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन करने पर। यहाँ टेन और टेन का मल्टीप्लिकेशन माइनस का ट्वेंटी, और उसके बाद यहाँ माइनस का फाइव, माइनस का फाइव तो माइनस का फिफ्टीन, तो ये आपका माइनस का फिफ्टीन, तो ये आपका हाफ, और ये कितना हो गया आपका, ये हो गया थर्टी फाइव माइनस के कितने बने, थर्टी फाइव माइनस का हो गया ये, और ये प्लस का कितना है, फाइव है, तो क्या माइनस का थर्टी बचा, इससे ये कैंसिल हो गया, माइनस का फिफ्टीन, ऐसे लिख दीजिए माइनस का फिफ्टीन, माइनस साइन यहाँ से हटा दीजिए क्योंकि एरिया कभी भी नेगेटिव नहीं होता, तो आपका फिफ्टीन यूनिट स्क्वायर ये आंसर हो गया। ये क्वेश्चंस इस टाइप से कभी भी किसी का वर्टेक्स, किसी भी ट्रायंगल के वर्टेक्स दे रखे हैं तो आप डिटर्मिनेंट वाला फार्मूला लगा दो या ये वाला लगा दो, कोई सा भी एक लगा दो, इससे निकाल दो या उससे निकाल दो, ठीक है। अब इसके जस्ट आगे चलते हैं, देखिए। अब सेकंड टाइप का क्वेश्चंस मैंने क्या बताया था कि find the area of a quadrilateral. अब क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालना है तो ये भी क्वेश्चन हो जाएगा, जैसे find the area of a quadrilateral with vertex ये दे रखे हैं, मान लो ये कोई क्वाड्रिलेटरल है हमारा, ये हमने कोई क्वाड्रिलेटरल ले लिया, कैसा भी हो, ए ए है, ये बी है, ए बी सी और ये डी है, ऐसा कोई क्वाड्रिलेटरल हो गया। अब सेकंड वाला जो क्वेश्चन है उसको आप कर सकते हैं। अब इसमें आपका क्या करना है कि ये ए बी सी ये सब कोऑर्डिनेट आप इसको ए बी सी इनको जो भी है इसको फर्स्ट को ए मान लो, बी मान लो, सी मान लो, डी मान लो, इन्हें यहाँ प्लॉट कर दीजिए। तो ये क्या है यहाँ पर, ये वन टू मान लो इसे, वन और ये टू ए, उसके बाद में है ये सिक्स और टू, उसके बाद में है ये फाइव और थ्री, उसके बाद में है ये थ्री और ये फोर, इस टाइप से। तो अब मैं क्या करूँगा, इसमें टू ट्रायंगल्स बना लिए मैंने। सपोज करो एक ट्रायंगल ऐसे बना दिया, या इधर का डायगोनल मीट कर सकते हैं, किधर से भी हम दो ट्रायंगल ऐसे भी बना सकते हैं, ऐसे भी। <clears throat> अब एक ये ट्रायंगल हो गया, एक ये ट्रायंगल हो गया। अब इस ट्रायंगल का एरिया आप निकालिए, तो फिर से आपका ये एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू और वाई टू और ये एक्स थ्री और वाई थ्री, ये मान लीजिए, और इस triangle का एरिया निकालो पहले। तो area of triangle A B C determinant वाला फॉर्मूला उससे कर रहा हूँ मैं, X one Y one one, X two Y two one, X three Y three one, इसको लगा दो। क्या हो गया यहाँ पर? तो ये X one Y one, one two one, ये सिक्स टू वन और ये आपका X three Y three five three और ये वन। सॉल्व कर लो डिटर्मिनेंट को। देखिए ये हाफ चल ही रहा है यहाँ पर, ये हाफ रहता है। ये मैंने वैल्यू रख दी, ये डिटर्मिनेंट से निकालना है हम इसको एरिया को, कभी आप उस एक्सप्रेशन से निकाल दो। देखिए आर वन के रेस्पेक्ट में मैं करना चाह रहा हूँ तो ये हाफ तो है ही यहाँ, वन वन, ये प्लस माइनस प्लस साइन रहते हैं इसके। आर वन के रेस्पेक्ट में आप आंसर निकाल लो। वन हो गया, वन ये जाएगा और रो पूरा क्या, इन दोनों का multiplication two minus three, two minus three, ठीक है। उसके बाद माइनस टू, इन दोनों को ये और ये गए तो आपका सिक्स सिक्स माइनस का फाइव, माइनस का फाइव और एक उसके बाद में लास्ट वन, लास्ट वाला क्या है वन, तो आपका ये कॉलम और ये पूरा रो, तो ये सिक्स एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन माइनस का टेन, खत्म। हाफ कितना बचा, माइनस वन, माइनस वन हो जाएगा यहाँ मल्टीप्लिकेशन करने पर भी। यहाँ क्या बचा, वन माइनस का टू, यहाँ कितना एट बचा, प्लस का एट। अब ये कितना हुआ, माइनस का थ्री और प्लस का एट मीन्स आपका फाइव अपॉन में टू या टू पॉइंट फाइव यूनिट स्क्वायर ये आ गया, ठीक। अब इसी तरीके से अभी हमने इसका एरिया निकाला, अब हम इसका एरिया निकालेंगे। तो ये X one Y one, X two और वाई टू और ये एक्स थ्री वाई थ्री है, फिर से आप इसी में रख दो। देखिए तो ये आपका आंसर 2.5 आ गया। और फिर मैं इसी फार्मूले को फिर यहाँ लगाई देता हूँ, फिर से ये डिटर्मिनेंट आपका लिखा हुआ ही है। अब area of triangle A D C, A और ये डी हो जाएगा, ए डी सी। ये फार्मूला फिर से अप्लाई करना, फिर से क्या हो जाएगा हाफ, ये x one y one, short लिख देते हैं one one two one, x two y two three four one, और ये आपका फाइव थ्री वन। फिर से आप इसको वही सिस्टम आर वन के रेस्पेक्ट में ये प्लस माइनस प्लस साइन है, मैं वन को लूँगा हाफ और उसके बाद वन इधर, तो ये आपका four minus three minus two, four minus three और फिर ये गया तो आपका three minus five, three minus five और फिर लास्ट में वन, लास्ट में वन है, तो ये और ये गए तो आपका थ्री थ्री जा नाइन माइनस का ट्वेंटी। फिर से हाफ क्या हो गया ये सॉल्व करके, ये वन बचा यहाँ से, ये वन ही बचेगा, one four minus three one और वन का वन में मल्टीप्लिकेशन वन। यहाँ क्या बचा माइनस का two minus two minus two plus का फोर, और ये यहाँ पर माइनस का कितना हुआ, यहाँ क्या ये नाइन है और नाइन में से ये आपका इलेवन माइनस का इलेवन, माइनस का बचेगा इलेवन। कितना हो गया अब ये, ये वन कम कर देंगे माइनस, करो इसको कैलकुलेशन को, हाफ माइनस टेन और आपका माइनस का सिक्स आ गया, देख लीजिए और चेक कर लीजिए कैलकुलेशन।
और इसको यहाँ कैंसिल कर दो, माइनस का थ्री। अब हमने क्या बताया था कि माइनस साइन आ गया ना, तो माइनस नहीं लेना, इसको प्लस लेना है, यूनिट स्क्वायर। अब हमें क्या करना है कि triangle नहीं है, ये एक triangle ये है, एक triangle ये, हमें तो पूरे क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालना है। तो area, area of quadrilateral A B C D is equal area of triangle A B C plus area of triangle A D C, ये हो गया। तो ये कितना आया था 2.5, ये कितना आया 3, मीन्स आपका 5.5 यूनिट स्क्वायर, ये आंसर हो गया। इन दोनों को ऐड कर दीजिए। तो ऐसे भी क्वाड्रिलेटरल हो या आपका पेंटागन हो, हेक्सागन हो, उसमें triangle बनाते जाइए और हर triangle का इन अलग-अलग एरिया निकालो और सबको सम कर दो। बस साइन सारे पॉजिटिव लेने हैं, इसका ध्यान रखना है। अब इसके बाद जो प्रॉब्लम है कोलिनियरिटी, ये दो टाइप की प्रॉब्लम हो चुकी हैं। अब ये जैसे कि एक है कि कोलिनियरिटी, तो हमने कोलिनियरिटी प्रॉब्लम तो डिस्टेंस फॉर्मूले से सॉल्व करना बताया था, लेकिन ये एरिया से भी सॉल्व होती है। किसी भी triangle के एरिया के फॉर्मूला से भी हम कोलिनियरिटी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। जैसे देखिए कोलिनियरिटी, कोलिनियरिटी का मतलब तीनों पॉइंट एक ही लाइन में हो, तो एरिया, triangle के एरिया से ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होती है। देखिए triangle फॉर्म कब होता है, आप इस बात को समझिए। triangle जब ही फॉर्म होगा जब जो थ्री पॉइंट्स हैं वो नॉन कोलिनियर होंगे। ये यहाँ कॉन्सेप्ट समझने की बात है कि जब थ्री पॉइंट्स नॉन कोलिनियर होंगे तो उस समय पर हम मान लो ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो इसको हम इससे मिलाएंगे, इसको इससे मिलाएंगे, इसको इससे मिलाएंगे, क्योंकि ये तीनों पॉइंट्स कैसे हैं, नॉन कोलिनियर हैं।
पॉइंट्स हैं। नॉन कोलिनियर जब होंगे जब ही triangle फॉर्म होगा, पहली बात। और जब triangle फॉर्म होगा तो उसी समय पर जब हम उसका एरिया निकालेंगे तो वो नॉन जीरो आएगा। ये कॉन्सेप्ट यहाँ दिमाग में बैठा लीजिए कि जब थ्री पॉइंट्स नॉन कोलिनियर होंगे तभी triangle फॉर्म होगा। जैसे कि अभी हमने आपको बताया ए बी सी, एक पॉइंट ये था, एक पॉइंट ये था। मान लो इन दोनों पॉइंट से मैंने लाइन को ड्रॉ किया तो ये पॉइंट इधर रहा, फिर इससे भी एक लाइन ड्रॉ हो सकती है, इससे भी हो सकती है। कहने का मतलब है ए बी सी एक क्लोज्ड फिगर बन गया, दैट मीन्स triangle हो गया ये। तो triangle तभी फॉर्म होता है जब तीनों पॉइंट्स नॉन कोलिनियर होते हैं, और जब triangle फॉर्म हो गया तो उसका एरिया नॉन जीरो होगा। एरिया कैसा होगा आपका? Area of triangle A B C non zero, ये याद रखना है। अच्छा, और अगर मान लो ये तीनों पॉइंट एक लाइन में, मान लो एक तीनों पॉइंट जो है नॉन कोलिनियर हैं यहाँ पर, लेकिन मान लो ये तीनों पॉइंट नॉन कोलियन कोलिनियर न हो करके एक लाइन में लाई करते हैं, जैसे कि ये भाई तीनों जो पॉइंट हैं वो एक लाइन में लाई करते हैं। जब एक लाइन में लाई करते हैं तो कोई भी ज्योमेट्रिकल फिगर बन सकता है क्या? कोई triangle यहाँ फॉर्म हो रहा है क्या? नहीं हो रहा ना। तो जब triangle फॉर्म नहीं हो रहा है तो यहाँ एरिया क्या हो जाएगा इससे, इस ए बी सी इन थ्री पॉइंट्स से मिलके एरिया क्या बनना चाहिए? एरिया ऑफ triangle यहाँ पर जीरो। यहाँ एरिया क्या होना चाहिए? जीरो होना चाहिए, क्योंकि कोई फिगर ही नहीं बनना। फिगर जब बनेगा जब उसी का तो एरिया होगा। तो कहने का मतलब है कि जब, तो यहाँ कॉन्सेप्ट ये क्लियर हो गया कि जब थ्री पॉइंट्स नॉन कोलिनियर हैं तो एक triangle फॉर्म होगा, और triangle फॉर्म होगा तो उसका एरिया निकलेगा नॉन जीरो। और जब थ्री पॉइंट्स कोलिनियर हैं तो उस समय पर उसका कोई triangle फॉर्म नहीं होगा, तो उस समय पर उसका एरिया जीरो होगा। तो यहाँ से एक बात निकल के आ रही है कि हम triangle का जो एरिया निकालने का जो फॉर्मूला है उस फॉर्मूले को हम कोलिनियरिटी के लिए प्रूफ कैसे करेंगे कि उस फॉर्मूले को ही लगाएंगे थ्री पॉइंट्स में, और लगाने के बाद में अगर एरिया ज़ीरो आ रहा है तो इससे ये जाहिर हो रहा है कि ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर हैं, और एरिया ज़ीरो नहीं आ रहा है तो कोलिनियर नहीं है, बस सिंपल। तो देखिए तो ये कोलिनियर, कोलिनियरिटी वाला जो मैटर है वो डिस्टेंस फॉर्मूले से भी सॉल्व होता है और ये इस फॉर्मूले से इस तरीके से सॉल्व होता है कि उस एरिया के फॉर्मूले को ही लगाएंगे हम, उसमें अप्लाई करेंगे। triangle का जो एरिया होता है उस एरिया के फॉर्मूले में ही हम तीनों पॉइंट्स को रखेंगे। रखने के बाद में अगर मान लो एरिया जीरो आ रहा है तो this means three points be collinear, और एरिया जीरो नहीं आ रहा है तो पॉइंट्स नॉन कोलिनियर। तो ये इस टाइप का प्रॉब्लम थी। जैसे कि ये थर्ड वाला है, मान लो सपोज करो ये है प्रॉब्लम, ये थर्ड। तो थर्ड प्रॉब्लम ऐसा है कि प्रूव दैट द पॉइंट्स इतने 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 इतने, आ, ये कोलिनियर, कोलिनियर नहीं लिखा है यहाँ पर, हम्म, कोलिनियर लिख दो यहाँ पर। प्रूव दैट द पॉइंट्स ये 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 बी कोलिनियर क्वेश्चन मार्क, या रहने दो, यहाँ पॉइंट लगा दो। प्रूव करिए क्वेश्चन, मतलब प्रूव दैट, इस बात को प्रूव करिए कि ये कोलिनियर हैं। देखिए तो मैं पॉइंट्स लिए लेता हूँ, टू माइनस टू और आपका minus three eight minus one और ये फोर। क्लियर? यानी आप मान लीजिए ये एक्स वन, ये वाई वन, फिर से एक्स टू और ये वाई टू और ये एक्स थ्री और ये वाई थ्री। अब ये ए मान लो, ये बी मान लो, ये सी मान लो पॉइंट्स। अब area of triangle A B C formula फिर से हाफ, वही डिटर्मिनेंट वाला लगा दो, X one Y one one, X two Y two one, X three Y three one, half, इनको वैल्यू को रख दो, two minus two one minus three eight one minus one four one. अब फिर से इसको वैल्यू को निकालिए आर वन के रेस्पेक्ट में। आर वन के रेस्पेक्ट में हम एक वर्ड यहाँ और भी यूज़ करते हैं कि इस वैल्यू निकालना मीन्स इस डिटर्मिनेंट को वैल्यू निकालना बोल दो, या आपका expand this determinant with respect to R one, ऐसे भी बोला जा, जा सकता है इसको। तो ये साइन, इसके साइन कन्वेंशन तो बार बार आप नहीं लिखना, ये प्लस माइनस प्लस था, क्लियर है। देखिए यहाँ पर इसको मैं यहाँ लिखे देता हूँ, क्या होना चाहिए, ये टू तो टू जाने पर उसके बाद क्या बचा, ये और ये गए तो आपका एट माइनस फोर। उसके बाद ये माइनस साइन रहता है यहाँ पर, प्लस माइनस, और ये माइनस ऑलरेडी दे रखा है तो क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा टू का, ये और ये गए तो आपका ये माइनस का थ्री और ये प्लस का वन, और लास्ट ये है कि प्लस वन, ये और ये आपका ये, तो ये बच्चा ये ख़त्म हो गया, तो ये आपका थ्री ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व और प्लस का एट, ये ख़त्म हो गया। देखिए हाफ और आपका ये हाफ हो गया, और यहाँ कितना बचा फोर, फोर टू जा एट डायरेक्ट, यहाँ माइनस का टू और प्लस का टू कितना हुआ माइनस का फोर, यहाँ आपका कितना बचा माइनस का फोर, देखें जरा एट और माइनस एट कैंसिल हुआ जीरो, एरिया क्या आ रहा है आपका जीरो यूनिट स्क्वायर, ये एरिया आ रहा है। तो एरिया जीरो आ रहा है तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, since area of triangle ABC, since area of triangle ABC be zero, hence given points are collinear. बस ये प्रूफ हो गया, क्लियर हो गया ये बात। कहने का मतलब है कि थ्री पॉइंट्स कोलिनियर जब एक लाइन में है तो वहाँ triangle फॉर्म नहीं हो रहा है, और triangle फॉर्म नहीं हो रहा है तो उसका एरिया निकलेगा नहीं, इसका एरिया क्या होगा, जीरो होगा। और जब थ्री पॉइंट्स नॉन कोलिनियर हैं तो वहाँ triangle फॉर्म होगा, triangle फॉर्म होगा तो वहाँ पर एरिया <clears throat> नॉन जीरो आएगा। तो यहाँ ये कॉन्सेप्ट लगता है। तो किसी भी, अ, इस फॉर्मूले से, डिटर्मिनेंट से अगर एरिया जीरो आ रहा है, दिस मीन्स कोई triangle फॉर्म नहीं हो रहा है, और triangle फॉर्म नहीं हो रहा है तो वो पॉइंट्स एक लाइन में हैं। ये याद करना है आपको, क्लियर। इस बात को याद रखेंगे, इस कॉन्सेप्ट को। अब इसके बाद जो है एक और टाइप है, ये टाइप ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है इसी एरिया पर। और वो क्या है कि for what values of k ये अननोन जो लास्ट था कि on finding the unknown, unknown means k, k है या कोई वैल्यू एक्स है या जो भी है लैम्डा है, कोई वैल्यू आपका अननोन क्वांटिटी इस रूप में दे रखा होगा, के एक्स लैम्डा, तो अननोन, अननोन क्वांटिटी रहते हैं जनरली। तो on finding the unknown when three points are collinear, ये क्वेश्चन चेंज हो गया थोड़ा सा। अभी इससे पहले हमने जो प्रूव, अ, किया था क्वेश्चंस वो क्या था कि थ्री पॉइंट्स ये जो, ये जो दे रखे हैं, ये थ्री पॉइंट्स जो दे रखे हैं इनको वो ये कह पूछ, अ, ये इन, इनके बारे में ये प्रूफ कराना चाह रहा था कि प्रूफ that ये पॉइंट कोलिनियर हैं या नहीं है, कंफर्मेशन आपसे लेना चाह रहा था। या इस बात को ये भी कह सकते हैं कि proof that three points are collinear, ये पॉइंट्स कोलिनियर है या नहीं है। तो हमने उस फॉर्मूले को लगा के उसका एरिया निकाला, एरिया जीरो आ रहा था, तो हम ये कह सकते हैं कि ये पॉइंट्स कोलिनियर हैं। लेकिन अब यहाँ कुछ थोड़ा सा चेंज कर दिया क्वेश्चन को कि for what values of k, k की किस वैल्यू के लिए ये, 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 ये थ्री पॉइंट्स दे रखे हैं आर कोलिनियर, कि के की किस वैल्यू के लिए ये सारे पॉइंट्स कोलिनियर हैं। कहने का मतलब है कोलिनियर तो हैं, लेकिन जब कोलिनियर हैं तो के की वैल्यू क्या होगी, इस टाइप से कहना चाह रहा है। तो हम क्या करेंगे कि इसी फॉर्मूले को फिर से हम अप्लाई करेंगे डिटर्मिनेंट वाला, और उसको, उसका एरिया इज इक्वल जीरो मान के चलेंगे, क्योंकि कोलिनियर तो है, कोलिनियर है तब वैल्यू के की क्या होगी, वो ये कहना चाह रहा है। देखिए जरा, देखिए तो for what values of k the points k comma two minus two k minus k plus one two k minus four minus k six minus two k. तो ये जो थ्री पॉइंट्स हैं, ये जो थ्री पॉइंट्स जो दे रखे हैं, ये के की किस वैल्यू के लिए कोलिनियर हैं। तो कोलिनियर हैं किस वैल्यू के लिए हैं, तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर ये कोलिनियर दे रखे हैं, तो यहाँ हम इसका सॉल्यूशन सिंस या लिख सकते हैं since points, since given points, points be collinear, given points be collinear. Since given point be collinear, collinear क्योंकि कोलिनियर हैं, हेंस वही डिटर्मिनेंट वाला formula half x one y one one x two y two one x three y three one is equal zero होना चाहिए। मीन्स इन पॉइंट्स से जो हम एरिया निकालेंगे वो एरिया ज़ीरो के बराबर होना चाहिए, क्यों पॉइंट्स कोलिनियर हैं, तो इसलिए हम इसको जीरो लेके चलेंगे। और जब जीरो लेंगे तो ये हाफ इधर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, तो इसको यहाँ से हटा दीजिए। उसके बाद ये पॉइंट्स मान लीजिए, सपोज करो ये एक्स वन और ये वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू और ये फिर से एक्स थ्री और ये वाई थ्री, ये मान लीजिए। फिर आगे चल के जब आप प्रैक्टिस हो जाएगा तो इसको मैं लिख रहा हूँ आपके लिए समझाने के लिए, इनको लिखने की भी कोई आवश्यकता नहीं रहती। देखिए अब जरा, तो अब इसका लेफ्ट हैंड साइड, इसी का टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड, इसका इस पोर्शन को लेके चलेंगे और ये ज़ीरो के बराबर हम इस पोर्शन को लेफ्ट हैंड साइड, मतलब इस लेफ्ट हैंड साइड में, सॉरी इस लेफ्ट हैंड साइड में हम इसकी वैल्यू रखेंगे और इसको ज़ीरो के बराबर लेके चल रहे हैं क्योंकि ये कोलिनियर हैं। तो उसके बाद फिर हम के की वैल्यू को फाइंड यहाँ पर कर देंगे। के इसको ज़ीरो के इक्वल लेते हुए चलेंगे ना, तो उसके बाद के की वैल्यू फाइंड हो जाएगी। देखिए ज़रा, तो यहाँ दिस मीन्स फिर से ज़ीरो के बराबर इक्वल, ये पॉइंट्स ज़रा यहाँ रखना पड़ेगा, थोड़ा बड़ा बना दो इसको। एक्स वन वाई वन मतलब के और ये टू माइनस टू के और ये वन, ये है। फिर उसके बाद माइनस के प्लस वन और ये टू के और one, minus four minus के और सिक्स माइनस टू के और वन, ये हो गया। सारे पॉइंट्स मैंने रख दिए। एक्स वन वाई वन मतलब के टू के टू माइनस टू के और x two y two minus के प्लस वन है और टू के है, x three y three minus four minus के और सिक्स माइनस टू के। अब इनको फिर से सॉल्व करना है, तो सॉल्व करना है मीन्स देखिए यहाँ इसको मिटा देता हूँ मैं, इधर सॉल्व कर लीजिए इसको।
वही आर वन के रेस्पेक्ट में फिर से हम इसको सॉल्व करेंगे। देखिए के ये गया और ये गया, क्या बचा ये दोनों, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन टू के माइनस सिक्स और प्लस टू के, साइन चेंज हो जाएगा। टू के इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस इन दोनों का प्रोडक्ट, ये सिस्टम रहता है। तो जब इन दोनों के प्रोडक्ट्स में से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस करूंगा तो माइनस साइन आएगा, तो वो साइन इसका चेंज कर देगा, माइनस का सिक्स और प्लस का टू के हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद सेकंड इसका sign convention minus plus minus ये तो मालूम ही है। फिर माइनस का ये टू माइनस टू के, फिर से इसको ये छिपा देंगे और इसको छिपा देंगे तो बचेगा क्या, ये माइनस के प्लस वन में इसका वन का इंटू होगा तो वही रहेगा, इसको लेंगे और इसको लेंगे तो इसका इसमें मल्टीप्लिकेशन इसका इसमें हो जाएगा और इसका इसमें हो जाएगा। तो ये आपका जब इसका इसमें होगा मल्टीप्लिकेशन तो ये आपका प्लस हो जाएगा फोर प्लस के, क्लियर। और लास्ट में फिर क्या है आपका प्लस का वन, ये वाला ये गया और ये गया, तो ये दोनों ये भी और ये भी गए, तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन माइनस के प्लस वन, यहाँ ये बड़ा ब्रैकेट लगा दो, और आपका सिक्स माइनस टू के, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन और इनका फिर माइनस, और ये माइनस यहाँ से निकाल दो तो ये प्लस कर दो, ये फोर प्लस के और ये टू के आ गया। देखिए अब ये के और यहाँ का क्या हिसाब बना, टू के और टू के, ये फोर के माइनस सिक्स हो गया, ये क्लियर हो गया यहाँ पर। उसके बाद माइनस ये टू माइनस टू के, और यहाँ के से ये के कैंसिल हो गया, और यहाँ आपका फाइव बचा, फाइव को मैंने यहाँ आगे रख दिया।
माइनस चल रहा है टू के माइनस ये, और यहाँ आपका ये कैंसिल हो गया, ये फाइव इसको आगे रख दिया। वन का कोई मीनिंग नहीं है यहाँ पर। इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लो, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कर लो, और ये सारा जो है ये कैलकुलेशन ये किया है मैंने, ये किसके इक्वल चल रहा है, ज़ीरो के, तो इन सबको ज़ीरो के बराबर लेके चलो, ये बराबर ज़ीरो, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर ये ये क्या हो गया, माइनस का के प्लस वन, सॉरी इसका मल्टीप्लाई करना है ना यहाँ, तो ये माइनस का सिक्स के और प्लस का टू के स्क्वायर, ठीक है, इसका इसमें मल्टीप्लाई हो गया। और उसके बाद में फिर आपका ये सिक्स और माइनस का टू के, ये हो गया भाई, माइनस का सिक्स के और ये माइनस माइनस ये प्लस का टू के स्क्वायर, और इसका फिर से चेक कर लो, ये आपका सिक्स और ये आपका माइनस का टू के, और अब ऐसे ही इसका करिए ज़रा, ये हो गया ना, यहाँ इतना इसका कर दिया ना, माइनस का सिक्स के और माइनस टू के स्क्वायर हो गया, और वन ये सिक्स ये हो गया, ठीक है। <clears throat> अब इसका इधर से यहाँ से आपका एट के और ये प्लस का यहाँ पर हो गया ये आपका two k square is equal zero, चल ही रहा है। अब एक स्टेप और यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, four k square minus six k, इसका मल्टीप्लाई यहाँ करें, four k square minus six k, minus का टेन प्लस का टेन के ये हो जाएगा। उसके बाद फिर माइनस का सिक्स के प्लस का two k square plus six minus two k और प्लस का एट के प्लस का two k square is equal zero. अब देखिए ज़रा कुछ कैंसिल वैंसिल हो रहा है क्या, देखिए फोर के स्क्वायर और आपका two k square six k square और ये एट के स्क्वायर, फोर के और टू सिक्स के स्क्वायर और आपका ये लाइक लाइक टर्म ऐड कर लो तो ये आपका एट के स्क्वायर हो गया। उसके बाद के वाले टर्म देखें ज़रा, तो ये आपका माइनस सिक्स के और ये आपका कितना हो गया <clears throat> फोर के, माइनस सिक्स के और ये आपका फोर के प्लस का और प्लस का फोर के और माइनस का फिर ये टू के और माइनस का टू के और माइनस का फोर के माइनस का फोर के। देख लें जरा, यहाँ से ये आपका फोर के और माइनस का फिर टू के बचेगा और फिर उसके बाद माइनस का टू के के बाद में फिर माइनस का टू के, नहीं नहीं एक मिनट, ये माइनस का सिक्स के और आपका ये फोर, फोर के बचा है यहाँ, फोर के और फिर ये माइनस का, ये आपका इन दोनों में से पहले कैलकुलेशन कर लो, ये माइनस का फोर के बचता है प्लस का, प्लस का फोर के बचेगा, प्लस के फोर के में से आपका ये माइनस का सिक्स के तो माइनस का टू के बचा यहाँ पर, माइनस का टू के और माइनस का टू के, ये तो आपका माइनस का फोर के और माइनस का फोर के और फिर ये और है आपका प्लस का एट के, तो आपका ये प्लस का हो गया। तो ये सब हो गया। उसके बाद में आप इसको लिख लो ज़रा, ये आपका टेन और ये आपका माइनस का माइनस का टेन और ये आपका सिक्स प्लस का, तो माइनस का फोर इज इक्वल ज़ीरो। अब इसको ज़रा इधर सॉल्व कर लीजिए, इसको यहाँ मिटा देता हूँ। तो ये आपका ये eight K square plus four K minus four is equal zero, four common आ रहा है यहाँ से, फोर कॉमन आ रहा है, तो फोर कॉमन आया तो आपका क्या बचा ये two K square plus K minus one is equal zero. Clear. और फोर कॉमन लेके इधर ज़ीरो की तरफ भेज दिया उसको। इसका two K square plus two K minus K minus one is equal zero, ये फैक्टर हो गए इसके, बीच वाले को ब्रेक कर दिया। क्लियर। यहाँ से ये आपका यहाँ फोर कॉमन आ गया, फोर कॉमन लेके ये स्टेप आया two K plus K minus one is equal to zero. उसके बाद इसको ब्रेक कर दिया, के के को हमने टू के माइनस के ये कर दिया। उसके बाद इसमें से टू के कॉमन आ रहा है तो के प्लस वन और देखिए ये इसको, ये टू के प्लस वन और यहाँ से कॉमन क्या आ रहा है, माइनस वन, तो k plus one is equal zero, तो आपका के प्लस वन और आपका two k minus one is equal zero. तो यहाँ से दो फैक्टर आ गए, this means k is equal minus one भी हो सकता है और k is equal one by two भी हो सकता है। ये दो आंसर है। कहने का मतलब है क्योंकि ये आपका क्वाड्रेटिक फॉर्म बना ना, यहाँ पर क्या बना, क्वाड्रेटिक है, k की डिग्री टू है, तो यहाँ पर टू वैल्यूज निकलेंगी। तो ये जो है क्वेश्चन अब ये था कि कोलिनियर जो है, अगर मैं यहाँ k की वैल्यू माइनस वन इन पॉइंट्स में रख दूँ तो ये पॉइंट्स कोलिनियर हो जाएंगे, या k की वैल्यू वन बाई टू रख दूँ तब भी ये कोलिनियर हो जाएंगे। ये इस टाइप का क्वेश्चंस थे। तो ये एरिया से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पॉसिबल थे वो मैंने अभी आपको सब करा दिए, सारे इस टाइप के ही क्वेश्चंस रहते हैं जनरली। तो इनकी आप प्रैक्टिस करें अधिक से अधिक, जितने आप क्वेश्चंस टाइप सारे हो चुके हैं तो इनको बार-बार इनको रिपीट करते रहिए और आप इसमें आ, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप सफल होंगे। और ये वीडियो आज का अगर पसंद आया हो तो आप इसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन बटन को दबाना भी मत भूलिए। Okay, thank you.